अध्याय-८, मूल्यों के आधार पर प्रबंधन को लागू करें। हर व्यक्ति अंदर से बाहर की ओर जीता है। आपके अस्तित्व का केंद्र और आपके जीवन की धुरी आपके सबसे अंदरूनी विश्वासों और आपके सबसे गहरे जीवन मूल्यों से बनती है। आपके जीवन मूल्य ही आपके चरित्र और व्यक्तित्व को तय करते हैं। उन्हीं से यह तय होता है कि आप किसकी खातिर खड़े होंगे और किसकी खातिर खड़े नहीं होंगे। श्रेष्ठ लोगों की एक निशानी यह होती है कि वे अपने जीवन मूल्यों के बारे में बहुत स्पष्ट होते हैं और किसी भी परिस्थिति में अपने जीवन मूल्यों से समझौता नहीं करते हैं। आप सिर्फ तभी सचमुच खुश होते हैं जब आपका बाहरी जीवन आपके अंदरूनी जीवन मूल्यों के पूरे सामंजस्य में होता है। आप सिर्फ तभी अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करते हैं जब आप अपने सबसे मूल्यवान सिद्धांतों के सामंजस्य में काम करते हैं। दूसरी ओर तनाव तब होता है जब आपकी बाहरी गतिविधियाँ और व्यवहार आपके अंदरूनी विश्वासों के अनुकूल नहीं होता है या उसके विपरीत होता है। सर्वश्रेष्ठ कंपनियाँ जानती हैं कि लोग अपने जीवन मूल्यों के विपरीत काम करने के लिए प्रेरित नहीं हो सकते। वे उस कंपनी में काम करने के लिए भी प्रेरित नहीं हो सकते जिसके जीवन मूल्य उनके खुद के जीवन मूल्यों के सामंजस्य में न हो। व्यक्तित्व का मंत्र। कल्पना करें कि आपका व्यक्तित्व संकेंद्रित गोलों से बना है, जैसे कोई डार्ट बोर्ड होता है। सबसे शुरू में आपके बुनियादी जीवन मूल्य होते हैं। आपके जीवन मूल्य दूसरे गोले को तय करते हैं, यानी खुद के और संसार के बारे में आपके विश्वास। आप हमेशा संसार को अपने विश्वासों के चश्मे से देखते हैं, चाहे वे सही हों या गलत, आपको सीमित करने वाले हों या असीमित। इसे दूसरी तरह से कहें तो आप संसार को उस तरह नहीं देखते जैसा यह होता है, आप तो संसार को उस तरह देखते हैं जैसे आप होते हैं। जैसा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के विलियम जेम्स ने एक बार कहा था, विश्वास वास्तविक तथ्य का निर्माण करते हैं। आपकी अपेक्षाएँ आपके व्यक्तित्व का तीसरा स्तर यानी तीसरा संकेंद्रित गोला है। जिस तरह आपके जीवन मूल्य आपके विश्वासों को तय करते हैं, उसी तरह आपके विश्वास खुद के बारे में, दूसरे लोगों के बारे में और आपके आसपास के संसार के बारे में आपकी अपेक्षाओं को तय करते हैं। आपकी अपेक्षाएँ खुद पूरी होने वाली भविष्यवाणियाँ बन जाती हैं। दूसरों से आपकी अपेक्षाओं का उनके असल व्यवहार पर भारी असर होता है। यह खास तौर पर आपकी संतानों, जीवन साथी और कर्मचारियों के मामले में लागू होता है। चाहे वे सकारात्मक हो या नकारात्मक, खुद से आपकी अपेक्षाएँ ही काफी हद तक तय करती है कि आप कैसा प्रदर्शन और व्यवहार करते हैं। आपका नजरिया आपके व्यक्तित्व को तय करता है। आपके जीवन मूल्य, विश्वास और अपेक्षाएँ आपके नजरिए को तय करती है। वे इस बात को तय करती है कि आप संसार से किस तरह संपर्क करते हैं। यदि आपके पास अच्छे जीवन मूल्य, सकारात्मक विश्वास और अच्छी अपेक्षाएँ हैं तो आपका अपने प्रति और अपने आस-पास के संसार के प्रति सकारात्मक तथा आशावादी नजरिया होगा। आपका व्यवहार पांचवां संकेंद्रित गोला है। ये व्यवहार आपके जीवन मूल्यों, विश्वासों, अपेक्षाओं और नजरियों के मिश्रण से तय होते हैं। कार्य ही सब कुछ है। कोई व्यक्ति अंदर से कैसा है यह इस बात से तय नहीं होता कि वह क्या कहता है या चाहता है या आशा करता है या इरादा रखता है। मायने सिर्फ यह रखता है कि वह क्या करता है, खास तौर पर वे काम जो वह दबाव में करता है जब उसे एक काम और दूसरे काम के बीच चुनने के लिए विवश किया। एक जीवन मूल्य और उसके विपरीत जीवन मूल्य के बीच चयन करने के लिए विवश किया जाता है। कारण यह है कि आपके जीवन मूल्य एक तरह से आपके डीएनए का हिस्सा है। आप में एक गहरे अवचेतन स्तर पर उनकी प्रोग्रामिंग हुई है। वे आपके नजरिए और आपके व्यवहार को तय करते हैं। वे जिंदगी भर शायद ही कभी बदलते हैं। सर्वश्रेष्ठ कंपनियाँ और मैनेजर जीवन मूल्यों के आधार पर प्रबंधन करते हैं। वे अपने जीवन मूल्यों के बारे में बहुत स्पष्ट हैं। वे इस बारे में भी बहुत स्पष्ट हैं कि उन्हें व्यवसाय में लोगों के कार्यों और व्यवहार में वे जीवन मूल्य किस तरह व्यक्त होते हैं। वे किसी को नौकरी पर रखते समय क्षमता और योग्यता को जितना महत्व देते हैं, उतना ही महत्व चरित्र को भी देते हैं। खास जीवन मूल्यों के प्रति वचनबद्धता। लोग उस संगठन में काम करके सबसे ज्यादा खुश होते हैं जो उन जीवन मूल्यों के पक्ष में खड़ा होता है और उनका अभ्यास करता है जो उन्हें व्यक्तिगत रूप से सबसे प्रिय होते हैं। जीवन मूल्य ही सब कुछ है। मेरी एक ग्राहक कंपनी विचार के रूप में शुरू होकर राष्ट्रीय स्तर पर सफल हुई। इसकी शुरुआत में ही वरिष्ठ लोगों ने बैठकर पाँच जीवन मूल्य तय किए, जिनके अनुरूप पूरे संगठन के कर्मचारी व्यवहार करेंगे। फिर उन्होंने स्पष्टता से तय किया कि वे अपनी सारी व्यावसायिक और व्यक्तिगत गतिविधियों में इन जीवन मूल्यों का कैसे अभ्यास करेंगे। इसके लिए जब भी कोई किसी तरह का निर्णय लेता था तो वह पाँच जीवन मूल्यों की सूची निकालता था। इसमें लिखा था कि वे जीवन मूल्य किस तरह व्यक्त होते थे। वे इस बारे में बातचीत करते थे कि क्या वह निर्णय इन मार्गदर्शक सिद्धांतों के पूरे सामंजस्य में था। जब मैंने इस कंपनी के साथ काम किया और इसकी वार्षिक बैठक में गया तो मैं यह देखकर दंग रह गया कि कंपनी में काम करने वाले सैकड़ों कर्मचारी कितने सकारात्मक, आत्मविश्वासी और बहिर्मुखी थे। वे खुश थे, उत्साहित थे और कंपनी की सफलता के प्रति पूरी तरह से समर्पित थे। सौभाग्यशाली 500। जब केन ब्लैंचर्ड और नॉर्मन विंसेंट पील ने अपनी पुस्तक the power of ethical management में सौभाग्यशाली 500 की अवधारणा का विस्तार किया तो उन्होंने पाया कि हर उद्योग की शीर्ष 20 प्रतिशत कंपनियों का मुनाफा हमेशा बहुत ज्यादा होता था, जो कई बार तो उद्योग के औसत मुनाफे से दस बीस गुना होता था। इन कंपनियों के पास स्पष्ट लिखित जीवन मूल्य होते थे जिन्हें हर कर्मचारी जानता था, उनमें विश्वास करता था और उनके अनुसार जीता था। उसी उद्योग की दूसरी कंपनियाँ भी यह दावा करती थी कि उनके पास जीवन मूल्य। बहरहाल ये जीवन मूल्य या तो लिखे नहीं थे या कंपनी के बहुत कम कर्मचारी जानते थे कि वे जीवन मूल्य क्या है। उन जीवन मूल्यों के कंपनी के अंदर और बाहर दोनों तरफ़ लोगों के साथ व्यवहार का मार्गदर्शन की बात तो रहने ही दें। अर्थ और उद्देश्य से फर्क पड़ता है। सबसे गहरी मानवीय आवश्यकता जो व्यक्तित्व के मूल में होती है वह है जीवन और कामकाज में अर्थ व उद्देश्य की आवश्यकता। आपके व्यवसाय में अर्थ और उद्देश्य इस प्रश्न का जवाब है, हम जो करते हैं वह क्यों करते हैं। जब आप किसी नए कर्मचारी का साक्षात्कार लें तो यह सुनिश्चित करें कि आप दूसरों के लिए उसके काम का अर्थ और महत्व बताएँ। आपके प्रोडक्ट्स और सेवाएँ आपके ग्राहकों के जीवन और कामकाज में कैसे फ़र्क डालती है, आपके प्रोडक्ट्स और सेवाएँ दूसरे लोगों के जीवन को कैसे बदलती है, बेहतर बनाती और इसका कायाकल्प करती है। अर्थ और उद्देश्य हमेशा व्यक्ति के जीवन मूल्य तंत्र से उत्पन्न होते, इसलिए मैनेजर के रूप में यह इतना महत्वपूर्ण है कि आप संगठन के जीवन मूल्यों को बार बार बताएँ और उन जीवन मूल्यों को भी जिनमें आप व्यक्तिगत रूप से विश्वास करते हैं। गुणवत्ता, सत्यनिष्ठा, मित्रता, सेवा, व्यक्ति के प्रति सम्मान, व्यक्तिगत विकास, आत्मगौरव और सामाजिक ज़िम्मेदारी जैसे जीवन मूल्य वे घटक हैं जो लोगों को उद्दीपित करते हैं, प्रेरित करते हैं और प्रोत्साहित करते हैं। जब लोगों को यह महसूस होता है कि वे जो कर रहे हैं उससे कोई ज़्यादा ऊँचा उद्देश्य पूरा होता है या वे अपने काम की गुणवत्ता से दूसरे लोगों के जीवन में फ़र्क डाल रहे हैं, तो वे अपने सर्वश्रेष्ठ स्तर पर काम करने के लिए प्रोत्साहित होते हैं। कार्य अभ्यास। पहला, तीन से पाँच सबसे महत्वपूर्ण जीवन मूल्यों की सूची बनाएँ जो आपके व्यवसाय और निर्णय का आधार है। इन जीवन मूल्यों पर दूसरों से चर्चा करें और यह सुनिश्चित करें कि हर कोई उन्हें जानता हो। दूसरा, अपने काम को उस अर्थ और उद्देश्य के संदर्भ में परिभाषित करें जो अर्थ और उद्देश्य इसका आपके लिए है। यह भी बताएँ कि आपके प्रोडक्ट्स और सेवाएँ आपके ग्राहकों के जीवन में कौन सा फ़र्क डालते हैं। यही वह असली कारण है जिसकी वजह से आप इस व्यवसाय में हैं।